मेथी की सब्ज़ी खाना बहुत से लोगों को पसंद नहीं होता, खास करके बच्चों को। बच्चों को तो मेथी का नाम लेते ही बच्चे मुंह टेढ़ा कर देते हैं, लेकिन आज से बच्चे क्या बड़े भी मेथी खाना बहुत पसंद करेंगे। ये मेथी से हम बनाएंगे डोसे और इनके पेट में भी चली जाएगी और कुछ अलग से खाने का मज़ा भी आएगा। तो चलिए फिर इस डोसे को हम बनाते हैं। तो मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो Ghar Ka Khana. और घर के खाने में आज हम बनाएंगे मेथी के डोसे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मेथी ली है और इसको साफ पानी से मैंने धो लिया है। साफ करने के बाद गैस के ऊपर मैंने पहले से ही पानी उबालने के लिए रखा हुआ था। पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। इसी स्टेज में हम डाल देते हैं मेथी को और मेथी डालने के बाद हम सिर्फ इसको एक से डेढ़ मिनट तक पका लेते हैं। ऐसा करने से ये अच्छे से सॉफ्ट बनेगी और इसका जो कड़वापन होता है वो हल्का सा निकल जाएगा और जो डोसे होते हैं बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनेंगे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने हाई पे ही रखा है। तो तुरंत इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और डाल देते हैं तुरंत एक ठंडे पानी में। ठंडे पानी में डालने के बाद इसका जो पकने का प्रोसेस होता है वो तुरंत थम जाएगा और इसका जो कलर है बिल्कुल वैसा का वैसा ही रहेगा, ग्रीन कलर। इसलिए इसे तुरंत ठंडे पानी में डालना ना भूलें और तुरंत ठंडे पानी में से भी हमें इसे छान लेना है ताकि इसका जो एक्सेस पानी है वो तुरंत निकल जाए। तो मैंने यहाँ पे गर्म पानी को हटा दिया है। आप देख सकते हो ये इसे ठंडे पानी में डालने के बाद बिल्कुल उस वैसा का वैसा ही वो ग्रीन कलर में ही है। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक छलनी में, यानी कि एक स्ट्रेनर में इसे छान लेते हैं ताकि इसका जो एक्सेस पानी है वो पूरी तरह से निकल जाए। तो यहाँ पे इसका पानी पूरी तरह से निकल चुका है। अब हम इसे डाल देते हैं एक मिक्सर के जार में। तो यहाँ पे एक मिक्सर का जार मैंने ले लिया है। अब इसमें मैंने डाल दिया है, बाकी भी अब मसाले इसके साथ में हम डाल देते हैं। अब डाल दिया है मैंने एक प्याज बारीक कट करने के बाद। अब थोड़ा सा डाल दिया है मैंने गाजर, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा मैंने डाल दिया है हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो। इसके बाद में मैंने डाल दिया है जीरा, अखा जीरा डाल दिया है, कच्चा वाला जीरा ही यूज़ किया है। अब हम इसे पीस लेते हैं। थोड़ा सा पीसने के बाद हम फिर से इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और एकदम महीन इसकी पेस्ट बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने पेस्ट बना ली है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के तरफ।
तो मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और इसमें डाल दिया है दो कप चावल का आटा। चावल का आटा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप सूजी। ये बारीक वाली सूजी मैंने यूज़ की है, आप चाहे तो मोटी वाली सूजी भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन dosa बनाने से पहले उसे थोड़ा सा पीस लें मिक्सी में। अब मैंने डाल दिया है टेस्ट के अनुसार नमक और इसके बाद में डाल दिया है मैंने इसमें जो हमने मेथी की पेस्ट बनाई थी उसे। और उसे मिक्सर के जार में मैंने पानी डालने के बाद इसमें जो पानी उसमें हो था वो पूरी तरह से डाल दिया है ताकि उसमें जो पेस्ट बची हुई थी वो बिल्कुल वेस्ट ना हो। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और एक विस्कर की मदद से हम इसका बैटर बना लेते हैं। बिल्कुल हमें डोसे के जैसा बैटर बनाना है तो हर धीरे धीरे हम पानी डालेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना आए। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बिल्कुल डोसे के जैसा इसका बैटर बना लिया है। तो अब इसे ढककर हम साइड में रख देते हैं और नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस है चटनी बनाने की। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ा रखी है गैस के ऊपर और कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसमें डाल देते हैं ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद डाल देते हैं जीरा और हींग। ये दोनों चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं और ये फ्राई होने के बाद तुरंत हम इसमें डाल देते हैं प्याज। तब तक आप एक काम करिएगा, अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैंने इसमें प्याज डाल दिया है, इसे सौते कर लेते हैं। अब डाल देते हैं इसमें हरी मिर्च, लहसुन और करी पत्ता। ये तीनों चीज़ें हम इसमें डालेंगे और इसे भी थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। हमें ज़्यादा ही इसमें फ्राई नहीं करना है, इसका कलर हमें ज़्यादा चेंज नहीं करना है। अब डाल देते हैं इसमें टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम डाल देते हैं मूंगफली और थोड़ा सा काजू। इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी काजू की वजह से। ये एकदम क्रीमी क्रीमी बनेगा और बहुत अच्छी टेस्ट आ जाती है इस चटनी में, इसलिए काजू डालना ना भूलें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये चटनी। अब डाल दिया है मैंने इसमें रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा आमचूर पाउडर और नमक। टेस्ट के अनुसार नमक मैंने इसमें डाल दिया है। चिली पाउडर या हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। ज़्यादा तीखा आप खाते हो तो बढ़ा भी सकते हो, कम तीखा खाते हो तो कम भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा फ्राई हो चुका है, ज़्यादा हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। अब गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसे ठंडा भी कर लिया है। ठंडा होने के बाद हम इसे एक मिक्सर के जार में डाल देते हैं और इसकी एकदम महीन पेस्ट हम बना लेते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक मिक्सर का जार ले लिया है, इसमें इसे डाल दिया है। अब डाल देते हैं इसमें हरा धनिया।
हरा धनिया डालना ना भूलें, बहुत ही अच्छी टेस्ट आ जाती है। और डाल देते हैं हल्का सा पानी और इसे एकदम महीन पेस्ट के जैसे हम बना लेते हैं। अगर आपको ये चटनी पतली पसंद है तो आप इसे इसमें पानी बढ़ा सकते हो। अगर ये चटनी आपको गाढ़ी पसंद है तो आप इसी तरह से भी बना सकते हो। तो यहाँ पे ये चटनी एकदम रेडी है। ये चटनी आप ढेर सारे chaat के साथ में भी खा सकते हो। dosa, उत्तप्पा, इडली के साथ में भी एंजॉय कर सकते हो। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनती है। पिज़्ज़ा के ऊपर भी इस चटनी का यूज़ किया जाता है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो बैटर है वो अच्छे से फूल चुका है। इसमें कि सूजी बहुत अच्छे से फूल चुकी है। अब मैंने इसमें डाल दिया है हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं और इसके बना लेते हैं डोसे। लेकिन डोसे बनाने से पहले हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके दूसरे पतीले में निकालेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इनो डालते जाएंगे और तुरंत डोसे बनाते जाएंगे। पूरा इनो इसमें पूरे इस बैटर में आपने डाल दिया तो इसकी गैस चली जाएगी और डोसे आपके अच्छे नहीं बनेंगे, इसलिए थोड़ा-थोड़ा बैटर लें और थोड़ा-थोड़ा इनो डालते डालने के बाद ही आप डोसे बनाएं। बहुत अच्छे से ये फ्लफ़ी भी बनेगा और डोसे आपके कुरकुरे भी बनेंगे और बहुत टेस्टी भी। अब चलते हैं डोसे बनाने के लिए। तो गैस के ऊपर पहले से ही मैंने तवा चढ़ा रखा है। तवा अच्छे से गर्म हो चुका है। तवा गर्म होने के बाद हम इसे ज़्यादा ऑयल लगाने के बाद इसे अच्छे से इस तरह से ग्रीस करेंगे। मैं यहाँ पे आपको एक टिप बना बताना चाहूँगी। इस तरह से ग्रीस करने से आपके जो डोसे हैं बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। पहले इस तरह से ग्रीस करना है और एक कॉटन कपड़े के मदद से हमें इसे साफ पोंछ लेना है। ऐसा करने से आपके जो डोसे हैं बिल्कुल भी तवे को चिपकेंगे नहीं। तो मैंने यहाँ पे एक कॉटन कपड़े से इसे पोंछ लिया है। अब ऑयल डालने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्टली आप इसमें dosa इस तरह से डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये dosa डाल दिया है। अब इसका वेट करते हैं पकने का। एक तरफ से ये अच्छे से पक चुका है, ब्राउन कलर में आ चुका है। अब हम इसे इस तरह से ऑयल डालने के बाद ऊपर से इसे पलट देते हैं। आप देख सकते हो दोनों तरफ से ये अच्छे से पक चुका है। इसी तरह से हमें बाकी डोसे भी बनाने हैं। तो आप देख सकते हो इसका कलर, इसका टेक्सचर कितना अच्छा है। तो सोच सकते हो खाने में ये कितने टेस्टी होंगे। ऊपर से ये इतने हेल्दी है कि पूछो मत। तो आप ये इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके घर में कोई मेथी नहीं खाता है तो आज से खाना ज़रूर चालू कर देगा।
तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इसी तरह से बाकी भी डोसे मैंने बना लिए हैं, एक के बाद एक। दो गैस के ऊपर मैंने दो तवे चढ़ा रखे हैं, इसलिए मेरे जो डोसे हैं वो फटाफट बन चुके हैं। अब चलते हैं इसे परोसने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये डोसे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मस्त बने हैं, बहुत ही हेल्दी डोसे हैं और चटनी भी साथ में बहुत हेल्दी है। तो इस डोसे को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जाते जाते मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की चटपटी और मज़ेदार नई रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।